Hello guys, this is Surendra Kumar, Avyan I A S Academy के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। गाइस, आज हम बात करेंगे Delimitation Commission के बारे में, परिसीमन आयोग के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी चर्चा में भी है अभी और इससे क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो गाइस, बारी बारी से हम इसके बारे में बात करते हैं। आप सभी जानते हैं जो जनगणना होती है वो हर दसवें साल में होती है। तो गाइस, हर दसवें साल की जनगणना के बाद एक परिसीमन आयोग का गठन राष्ट्रपति महोदय के द्वारा किया जाएगा और इसकी व्यवस्था कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल बयासी जो है बयासी है उसके अंदर की गई है। गाइज, अगर हम बात करें परिसीमन आयोग के कार्यों के बारे में, उसके फंक्शंस के बारे में, तो परिसीमन आयोग का जो मुख्य कार्य होता है वो लोकसभा और राज्यों की जो विधानसभाएं होती हैं उनके लिए चुनावी सीमा का निर्धारण करना होता है, यानी कॉन्स्टिट्यूएंसीज का निर्धारण करना इसका मुख्य कार्य होता है। अगर गाइज हम बात करें इसके पावर्स के बारे में, तो गाइज ये सर्वोच्च अधिकार प्राप्त निकाय होता है, यानी इसके जो ऑर्डर्स होते हैं, इसके जो आदेश होते हैं वो एक कानून की तरह लागू होते हैं, राइट। यानी इसके आदेशों को, इसके ऑर्डर्स को किसी भी न्यायालय में कोई चुनौती नहीं दी जा सकती। ये जो निकाय है बेसिकली गाइज, इसकी जो रिकमेंडेशंस होती हैं वो भी सरकारों पे कैसी होती हैं, बाध्यकारी होती हैं। ये एकमात्र ऐसी निकाय है अगर हम बात करें तो पूरे के पूरे संविधान में। इसके अलावा गाइज अगर हम इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो कंपोजिशन के इसके अंदर जो है बेसिकली तीन इसके अंदर मेंबर हैं। मेन जो अगर हम बात करें, एक इनका क्या होगा, हेड होगा, चेयरपर्सन होगा, वो सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड कोई जज होगा, राइट। इसके अलावा जो दूसरे मेंबर्स होंगे आपके वो सी ई सी होंगे, मुख्य चुनाव अधिकारी। मुख्य चुनाव अधिकारी क्या कर सकते हैं, चाहें तो वो किसी अन्य चुनाव अधिकारी को भी इसमें एज ए मेंबर वो नियुक्त कर सकते हैं, ये उनके पास ताकत होती है। इसके अलावा जो तीसरे मेंबर्स होंगे या अगर मैं कहूँ अन्य जो मेंबर्स होंगे वो मुख्य चुनाव अधिकारी होंगे संबंधित राज्यों के, यानी जहाँ जहाँ पे डीलिमिटेशन किया जाना है, जहाँ जहाँ पे परिसीमन किया जाना है जिन जिन राज्यों में, तो वहाँ के जो मुख्य चुनाव अधिकारी होंगे वो भी इस कमीशन के क्या होंगे, हिस्सा होंगे, पार्ट होंगे। अब गाइज यहाँ पे इस सारे के बाद हमारे क्वेश्चंस आते हैं। अभी आपसे मेरे कुछ क्वेश्चन हैं जिनके जवाब आपको मुझे देने हैं। ऑल्दो बताने के लिए इसमें बहुत कुछ है, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इतना आपके लिए सफिशिएंट है, आप इतना कर लेंगे इसको। क्वेश्चन मेरा जो पहला है उसका जवाब देना है आपको, इंडिया में परिसीमन आयोग पहली बार उसका गठन कब किया गया था। दूसरा गाइज मेरा जो क्वेश्चन है, अभी परिसीमन आयोग की अध्यक्ष कौन है। और तीसरा गाइज मेरा आपसे क्वेश्चन है कि अभी तक इंडिया में कितने परिसीमन आयोगों का गठन किया जा चुका है। इन तीनों क्वेश्चंस के जवाब आपको मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में देने। बाकी अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखें, पढ़ते रहें। Thank you.